गुड इवनिंग एवरीवन। तो लास्ट टाइम हमने जो वो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव तक इसको कंप्लीट कर लिया था। ये जो वो पिछले कल जो police constable का जो एग्ज़ाम हुआ रिटन एग्ज़ाम, हाँ ये जो वो उसका पेपर है, डी सीरीज़ का जो वो ये पेपर है। तो सबसे पहले हमने मैथ स्टार्ट किए है, रीजनिंग भी जो वो इसके साथ साथ में जो हम लोग डिस्कस करते चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लिखा है find the value of x, x की वैल्यू निकालनी है। ये जो है वो आपके पास यहाँ पे क्वेश्चन है, टू ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव लिखा है। बीच में जो वो यहाँ पे एक्स तो नहीं होगा क्योंकि अच्छा यहाँ पे एक्स है, आ, यहाँ पे शायद मल्टीप्लाई है, ठीक है, यहाँ पे शायद मल्टीप्लाई है क्योंकि यहाँ पे एक्स होगा, एक्स नहीं हो सकता यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे मल्टीप्लाई ही है, जबकि यहाँ पे दोनों ही सिंबल देखिए सेम है। तो हम लोग इसको मल्टीप्लाई मान के चलेंगे फिलहाल। तो ट्वेंटी थ्री प्लस है बीच में, फिर डिवाइड है, तो ये जो वो प्लस माइनस डिवाइड जब भी ऐसे सिंबल जब वो इकट्ठे आ जाते हैं तो जो वो आपको पता है कि बॉडमास के थ्रू जब इसको सॉल्व किया जाता है। मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन जो वो हर किसी को आ जाना चाहिए, हर किसी को जो वो इसका पता होना चाहिए। देखिए इसको कैसे जो वो इस क्वेश्चन को आ, किया जाएगा। बिल्कुल सिंपल तरीके से जो मैं आपको बताऊंगा, कोई ज़्यादा यहाँ पे ट्रिक जो वो नहीं लगेगा। ट्रिक से सॉल्व हो सकते हैं क्वेश्चन, लेकिन पूरे डिटेल के साथ जो वो हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ पे देखिए ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव, तो आपको पता है कि ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव को जो आप फ्रैक्शन में लिख सकते हैं, तो इसको फ्रैक्शन में यहाँ पे मैं ऊपर लिख लेता हूँ, तो यहाँ पे ये बन जाएगा two eight five upon ten बन जाएगा, ठीक है। बीच में मल्टीप्लाई है तो थर्टी फोर मैंने लिख दिया मल्टीप्लाई, आगे है plus two three two zero. हाँ देखिए, हालांकि ऐसे जो क्वेश्चन होते हैं ना, जैसे यहाँ पे डिवाइड लिखा है डिवाइडेड बाई एट, तो मैंने अपॉन में एट लिख लिया। अब आपको पता है कि यहाँ पे जो वो इतना टफ क्वेश्चन नहीं होगा, जो कि यहाँ पे डिवाइड ही नहीं होगा। डिवाइड नहीं होगा तो आपको एलसीएम लेना पड़ेगा, काफ़ी लंबा चौड़ा जो वो क्वेश्चन बन जाएगा, काफ़ी टिपिकल जो वो क्वेश्चन हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन जो वो नहीं आते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब जैसे यहाँ पे डिवाइड दिया है तो ये जो वो एग्जैक्टली मुझे लगता है कि पूरा पूरा डिवाइड होने वाला है एट से, ठीक है। तो ऐसे ही क्वेश्चन जो वो ज़्यादातर पूछे भी जाते हैं जो सिंपल हो, जिसमें कोई ज़्यादा कैलकुलेशन ना हो, ठीक है। थर्टी सिक्स का स्क्वायर, तो यहाँ पे आपको थर्टी सिक्स का स्क्वायर मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिख देता हूँ क्योंकि मुझे पता है। और मैंने जो वो पीछे जैसे आपको अगर वीडियो जो वो आपने देखी होगी तो मैंने आपको बोला था कि आप जो वो कम से कम अगर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो कम से कम थर्टी या फोर्टी तक जो वो ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी तक कर लो, फिफ्टी तक कर लो, लेकिन मिनिमम जो वो थर्टी तक आपको स्क्वायर पता होना चाहिए। तो थर्टी सिक्स का जो स्क्वायर होता है वो मैंने यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया twelve ninety six, twelve ninety six, और आगे लिखा है माइनस एक्स, माइनस एक्स, ओ सॉरी वो इरेज हो गया, कहाँ चला गया, मैं फिर से लिख रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे मैंने फिर से लिख लिया टू एट two eight five upon में आ गया टेन, मल्टीप्लाई में आ गया थर्टी फोर और यहाँ पे आ गया plus two three two zero divided by eight और यहाँ पे लिखा मैंने क्या लिखा था ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स और यहाँ पे है माइनस एक्स मैंने ऊपर लिख दिया, ठीक है। अब देखिए, अब आपको बताइए कि यहाँ पे जो वो अगर मैं इस टेन को जो वो थर्टी फोर से काट दूँ क्योंकि बीच में मल्टीप्लाई होता है तो मैं आर पार ऐसे क्रॉस में काट सकता हूँ। फाइव से काट दिया, फाइव टू जा टेन होता है और सेवनटीन टू जा थर्टी फोर होता है। अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो यहाँ पे देखिए यूनिट डिजिट जो वो फाइव है, वंस वाला प्लेस यहाँ पे इकाई का अंक फाइव है। इसका मतलब सीधा सा है कि यहाँ से इस फाइव से जो वो ऊपर वाला कट सकता है। तो फाइव फाइव जो होता है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव और थ्री बचे, थ्री फाइव आ गया थर्टी फाइव, सेवन फाइव जो होता है थर्टी फाइव, फिफ्टी सेवन आ गया यहाँ पे, ठीक है। बीच में मल्टीप्लाई है, ध्यान रखें यहाँ पे। अब मैंने यहाँ पे आपको बताया कि जैसे एट से जो वो ये कटने वाला है, देखिए कैसे। यहाँ पे जो वो ट्वेंटी थ्री है पहले, तो एट टू जा सिक्सटीन, एट थ्री जा होता है ट्वेंटी फोर, तो एट टू जा करेंगे सिक्सटीन, ठीक है, एट टू जा सिक्सटीन किया मैंने पहले, एट टू जा सिक्सटीन। अब देखिए यहाँ पे सिक्सटीन है, सिक्सटीन से आगे काउंट करिए, सिक्सटीन फोर और सेवन आ रहा है, सेवन और टू आ रहा है, सेवन टू, तो एट नाइन जा होता है सेवेंटी टू, तो नाइन आ गया यहाँ पे। जीरो को काट करके ऊपर चिपका देते हैं, टू नाइन्टी आ गया यहाँ पे, ठीक है, टू नाइन्टी आ गया। अब देखिए क्या क्या बचा हमारे पास, हमारे पास बचा fifty seven multiply by seventeen और प्लस में आ गया टू नाइन्टी और equal to twelve ninety six है, माइनस में एक्स है। अब मैं क्या करता हूँ, इस इसकी वैल्यू को जो वो, क्योंकि मैंने एक्स निकालना है, तब देखिए यहाँ पे जो वो आप क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो आपको बताएँ कि ये बड़ी वैल्यू है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं इसको लेकर के जाऊँगा, ये प्लस क्या है, अगर इसको दूसरी साइड लेकर के जाऊँगा तो ये जो वो माइनस का हो जाएगा। अगर ए वाला बड़ा नंबर माइनस का हुआ तो आपको जो वो इस साइड जो लेफ्ट हैंड साइड में जो वैल्यू मिलेगी माइनस की मिलेगी, और यहाँ पे माइनस का एक्स है, ठीक है। यहाँ पे पहले से ही माइनस का एक्स है, आप इस स्टेप को समझिए ध्यान से, माइनस का एक्स है यहाँ पे। अगर मैं इस वैल्यू को जो वो दूसरी साइड लेकर के जाता हूँ तो ये माइनस की हो जाएगी। अगर माइनस की हुई तो आपका जो आंसर है इस साइड वो माइनस में आएगा और माइनस से माइनस बाद में कैंसिल होगा। इससे अच्छा है कि हम लोग क्या करें, फिफ्टी सेवन को सेवनटीन से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आ जाएगा fifty seven multiply by seventeen, तो सेवनटीन सेवन जा होता है one one nine, one one nine का नाइन मैंने यहाँ पे लिख दिया इलेवन। ये मैं यहाँ पे सेवनटीन के टेबल से ही डायरेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, आप भी ऐसे कर सकते हैं। सेवनटीन सेवन जा, फिर सेवनटीन फाइव जा की एटी फाइव, एटी फाइव और इलेवन हो जाएगा मेरे ख्याल से नाइन्टी सिक्स, तो नाइन्टी सिक्स नाइन सिक्स नाइन जो वो यहाँ पे आ गया नाइन सिक्स नाइन, ठीक है। और इसमें जो वो यहाँ पे प्लस है तो प्लस टू नाइन्टी सिक्स। देखिए अब अब लास्ट स्टेप मैं आपको बताता हूँ, फिर जो मैं सीधा ही इसका आंसर बताने वाला हूँ। मैं रेड से बता रहा हूँ, काफ़ी मोटा जो मैंने कर दिया। देखिए प्लस, इन दोनों को प्लस करना है, ठीक है, इन दोनों को प्लस करना है। अब मान लो इन दोनों को आपने प्लस कर दिया तो जो वो आ जाएगा मेरे ख्याल से ट्वेल्व फिफ्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया इन दोनों को प्लस करके ट्वेल्व फिफ्टी नाइन।
अब ये जो ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स था, आपको पता है कि ये जो बड़ा नंबर है, मैं क्या करता हूँ इस एक्स को ही इस साइड लेकर के आ जाता हूँ और ये जो ट्वेल्व फिफ्टी नाइन है ये जो वो दूसरी साइड लेकर के चला जाता हूँ। सिंपल हो जाएगा, मुझे माइनस माइनस कैंसिल नहीं करना पड़ेंगे। तो ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स में से ट्वेल्व फिफ्टी नाइन को माइनस करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो क्या था मेरे पास, ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स में से माइनस करना था ट्वेल्व फिफ्टी नाइन। अच्छा मैं इसको फिर से छोटा कर देता हूँ, नहीं तो काफ़ी मोटा हो गया है। तो इसको माइनस करूँगा सिक्सटीन, एक बोरो लिया यहाँ पे सिक्सटीन में से नाइन माइनस हुआ तो आ जाएगा नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सिक्स सोलह, सिक्सटीन में से नाइन, ठीक है, मतलब सिक्सटीन में से नाइन सेवन आ जाएगा, हाँ सेवन आ जाएगा, सेवन आ गया यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे एट बचा है क्योंकि एक बोरो जो आगे चली गई, एट में से फाइव माइनस हुआ थ्री आ जाएगा। Thirty seven is the answer. तो थर्टी सेवन देखते हैं यहाँ पे है या नहीं है, thirty seven, yes thirty seven is D is the right answer. यहाँ पे जिस किसी का भी ये पेपर है तो इसने जो मेरे ख्याल से फोर्टी थ्री पर टिक किया है, तो ये गलत हो गया है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन से आ, चलते हैं। सेवन क्वेश्चन नंबर है, यहाँ पे एच सी एफ दिया है, एच सी एफ दिया है, H C F of A B. ये क्वेश्चन जो मुझे लग रहा है टेंथ क्लास में जो फर्स्ट ही चैप्टर है यूक्लिड एल्गोरिदम, ठीक है, उस चैप्टर से जो वो फर्स्ट चैप्टर से जो वो ये क्वेश्चन लिया गया है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए अगर एच सी एफ दिया हो किन्हीं दो नंबर का, जैसे फिफ्टीन दिया है यहाँ पे, ये बोल रहा है कि उन दो नंबरों को मल्टीपल करने पर, उन दोनों नंबरों का मल्टीप्लाई मतलब कि इन दोनों नंबरों का प्रोडक्ट करने पर जो वो एटीन हंड्रेड आता है। तो इसने जो वो एलसीएम पूछ लिया। अब यहाँ पे आपको जो वो एक फार्मूला पता होना चाहिए, क्या फार्मूला है आपको पता होना चाहिए कि एलसीएम उन दोनों नंबरों का और एचसीएफ जो वो उन दोनों नंबरों का, ठीक है, वो जो वो इक्वल होता है उन दोनों नंबरों का प्रोडक्ट के बराबर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अगर आपके पास जो वो सीधी जैसी बात है कि उन दोनों का प्रोडक्ट जो वो गिवन है एटीन हंड्रेड, तो एटीन हंड्रेड मैंने यहाँ पे लिख दिया और यहाँ पे जो वो एच सी एफ भी गिवन है फिफ्टीन और बीच में मल्टीप्लाई है और एल सी एम, आपको एल सी एम पूछा है तो सीधी ऐसी बात है कि ये फिफ्टीन जो वो जा करके यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा। अगर ये यहाँ पे डिवाइड हो गया तो डिवाइड करिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बस इतना सा यहाँ पे लॉजिक था। एटीन हंड्रेड को फिफ्टीन से डिवाइड करते हैं जरा, एटीन हंड्रेड, आई होप कि आपको जो वो पहले ही आंसर का पता लग गया होगा। एटीन हंड्रेड को फिफ्टीन से डिवाइड करना है तो फिफ्टीन वन जा, कहाँ चला गया, यस यहाँ पे देखिए एटीन हंड्रेड डिवाइडेड बाई फिफ्टीन, तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, ठीक है, वन लिख दिया मैंने यहाँ पे, fifteen sixteen seventeen eighteen thirty आ रहा है, फिफ्टीन टू जा तो जीरो काट करके जो लिख दो वन ट्वेंटी आ रहा है, सीधी ऐसी बात है, आपको दिख रहा है सीधा सा आंसर इसका, ठीक है। वैसे भी इस क्वेश्चन को देखिए फिफ्टीन वन जा रहा है, वन आ गया, देखिए वन तो हमारे फर्स्ट डिजिट जो वो यहाँ पे वन यहाँ पे है डी में, बाकी तो यहाँ पे नहीं है, तो सीधी ऐसी बात है कि D is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें ज़्यादा कोई मतलब कि ये इजी ही था, मतलब जिसको ऐसा नहीं है कि इतना इजी भी नहीं है, क्योंकि किसी को जो वो ऐसे टेंथ क्लास जो वो अगर टेंथ क्लास का मैथ्स जो वो अगर अच्छे से नहीं पढ़ा है तो उसके लिए जो वो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन था। आगे परसेंटेज वाला क्वेश्चन है तो मेरे ख्याल से सबको पता होना चाहिए कि seventy five percent of two is equal to, ये बोल रहा है कि टू का जो वो सेवेंटी फाइव परसेंट, जब भी परसेंटेज निकालते हैं तो टू का पूछ रहा है तो टू का, या तो आप बोल सकते हैं परसेंटेज हटाएंगे तो हंड्रेड कर देंगे, टू का, टू का सेवेंटी फाइव परसेंट मतलब कि दो multiply by seventy five upon hundred, बस इसको सॉल्व करना था, आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा। या seventy five percent of two, आप बोल दोगे सेवेंटी फाइव परसेंट, परसेंट का मतलब है हंड्रेड, सेवेंटी फाइव परसेंट मतलब सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड, और ऑफ टू, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, तो ऐसे भी आप इसको लिख सकते हैं, एक ही बात है प्रोडक्ट, ठीक है। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ऑर्डर चेंज करने पर कोई डिफरेंस नहीं आता, इसलिए जो वो यहाँ पे इसको आप काट दीजिए, मेरे ख्याल से आपको यहाँ पे काटना चाहिए क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़्यादा टफ हो जाएगा, टफ तो नहीं होगा लेकिन आपको कैलकुलेशन बढ़ जाएगी थोड़ी सी। ट्वेंटी फाइव से काटिए, ट्वेंटी फाइव फोर जा और ट्वेंटी फाइव थ्री जा, तो यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे टू से फोर से काट दो, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ठीक है। तो यहाँ पे आ रहा है थ्री अपॉइंट टू, और थ्री अपॉइंट टू मतलब कि थ्री का हाफ, और थ्री का हाफ जो होता है, क्योंकि हमारे पास जो वो मेरे ख्याल से थ्री अपॉइंट टू आया, याद रखिए थ्री अपॉइंट टू आया हमारे पास जो वो यहाँ पे सारे ऑप्शन जो वो डेसिमल में है, इसका मतलब थ्री का हाफ क्या होता है डेसिमल में देखिए, जैसे वन पॉइंट फाइव है तो वन पॉइंट फाइव का मतलब है कि वन और टू के बीच में है, ठीक है। तो थ्री का हाफ जो वो क्या होता है, थ्री का आधा जो वो डेढ़ ही होता है, डेढ़ का मतलब है one and half, one and half अगर इसको डिवाइड करेंगे तो कुछ इस तरह से मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज हो जाएगा। अगर आप इसको जो वो डिवाइड करेंगे तो अगर फ्रैक्शन में करना हो तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं वन पॉइंट फाइव, तो one point five is the answer. ये भी आ, ऐसे ही क्वेश्चन था कुछ। देखिए आगे भी काफ़ी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मछली से रिलेटेड है, यहाँ पे लाल वायलेट कलर है, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन है colour of light which deviate the least and most. ये जो क्वेश्चन है मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। देखिए इस क्वेश्चन के बारे में हम लोग जो वो कई बार जो वो अपनी वीडियो में जो वो डिस्कस करें, जब भी जो वो ऐसा क्वेश्चन आता है, जैसे मैंने जब आपको बताया था कि आकाश वो नीला रंग क्यों दिखाई देता है या सूरज जो वो आपको सुबह के टाइम या सुबह के टाइम लाल दिखाई देता है और दिन के टाइम जो वो वाइट जैसा दिखाई देता है तो नहीं देख पाते, तो वो जो वो सब कुछ जो मतलब इन सब के पीछे जो वो यही लॉजिक है कि आपको बताया बिब ग्योर, जैसे सनलाइट आ रही है, सनलाइट जो वो वाइट लाइट आ रही है सनलाइट से, वाइट रेज, ठीक है, वाइट लाइट में जो वो सात कलर है, V I B vib G Y O R, R का मतलब है रेड, ओ का मतलब है ऑरेंज, वाई का मतलब है येलो, जी का मतलब ग्रीन। ये बार बार मैसेज क्यों आ रहा है?
मैं इसको ऑफ कर लेता हूँ। यस, बी का मतलब ब्लू, इंडिगो और वायलेट, वायलेट मतलब बैंगनी। इसने पूछा कि सबसे, सबसे कम, सबसे अधिक, सबसे कम और अधिक, सबसे कम वाला, सबसे कम विचलित, सबसे कम डेविएट जो वो कौन होता है। आपको पता है सबसे कम डेविएट जो वो, आपको पता है खतरे का रंग जो वो लाल क्यों होता है, क्योंकि खतरे का रंग जो वो लाल इसलिए होता है क्योंकि लाल रंग दूर से दिखाई देता है, और दूर से जब दिखाई देता है इसका मतलब है वो जो वो डेविएट नहीं हुआ। डेविएट नहीं हुआ इसका मतलब है कि आर जो वो मतलब कि रेड जो वो सबसे कम डेविएट होगा, ठीक है। अगर मैं डेविएशन के बारे में देखूँ तो उससे सबसे ज़्यादा होगा वायलेट कलर, सबसे कम होगा ऐसे ऐसे नीचे की तरफ आप देख सकते हैं, ठीक है। तो रेड जो वो सबसे कम होगा तो सबसे पहले रेड जो वो रेड यहाँ पे, अ, रेड जो वो पहले होगा क्योंकि सबसे कम पहले बोला रिस्पेक्टिवली, ठीक है। कहाँ चला गया, यस लीस्ट, लीस्ट सबसे कम डेविएट रेड होगा, सबसे ज़्यादा मोस्ट डेविएट तो वायलेट होगा, वायलेट कलर। तो वायलेट कलर जो है बैंगनी कलर, ये बीच, यस ठीक है, वायलेट कलर जो वो, अ, बैंगनी कलर जो वो सबसे ज़्यादा होगा, तभी तो हमारा जो आसमान है वो जो वो हमें नीला दिखाई देता है, क्योंकि ये जो कलर है बैंगनी या नीला, ठीक है, तो ये जो वो, अ, जब वो ऊपर से जो वो टकराता है, ठीक है, डेविएट होता रहता है, तभी जो वो ये नीला दिखाई देता है, ठीक है। तो रेड और वायलेट जो वो इसका आंसर होगा, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था ये। अ, वैसे तो इन क्वेश्चन को हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है, लेकिन ये जो वो मैं नहीं रोक पाया खुद को। अ, अच्छा एक और क्वेश्चन है बीसीजी, इसको भी डिस्कस कर ही लेते हैं कि बीसीजी का, का क्या मतलब होता है। देखिए बीसीजी का टीका किस रोग को रोकने के लिए जो वो, अ, सहायक है, ठीक है। यहाँ पे जो वो यक्ष्मा लिखा है, ठीक है, यक्ष्मा जो होता है वो क्षय रोग, क्षय रोग जो आपने सुना होगा, क्षय, अ, रोग, क्षय रोग मतलब कि ट्यूबरक्लोसिस, ट्यूबरक्लोसिस मतलब जो टीबी है, टीबी होता है, टीबी, टीबी को देखने वाला टीबी नहीं है, टीबी। तो जो टीबी, अ, होता है, टीबी मतलब ट्यूबरक्लोसिस, तो टीबी जो होता है, अ, इसके लिए होता है ये बीसीजी। अगर हम बीसीजी की फुल फॉर्म देखें तो बेसिल, इसको आप याद रख सकते हैं, बेसिल, अ, कालमेट, अ, ग्यूरिन, तो ये जो इसकी फुल फॉर्म होती है। और जब भी कोई छोटा बच्चा जो वो पैदा होता है, ठीक है, बच्चा तो छोटा ही होता है जब पैदा होता है, लेकिन जब बच्चा मतलब पैदा होता है तो जितना जल्दी हो सके उसको जो बीसीजी का जो टीका होता है, बीसीजी की जो वैक्सीन होती है, उसका जो वो डोज लग जाना चाहिए, ऐसा बोलते हैं। ये जो पाँच वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को लग जाता है बीसीजी का टीका, ठीक है, तो इसको आप याद रखिए। देखिए एक तो क्षय रोग हो गया, टीबी हो गया, टीबी को रोकने के लिए, और एक ब्लैडर कैंसर होता है और एक ब्लैडर ट्यूमर होता है। अगर ए भी हो गया हो तो इसके लिए भी जो ये टीका जो वो काम करता है, इसकी जो वैक्सीन है वो काम करती है। एक वैक्सीन है, जैसे कोरोना की वैक्सीन लग रही है, तो इसी प्रकार से जो वो टीबी की वैक्सीन है। और हमारे जो स्वास्थ्य मंत्री है, पहले जो वो शायद डॉक्टर हर्षवर्धन थे, हर्षवर्धन, तो उन्होंने जो वो 2025 तक जो वो हमारे भारत से जो टीबी ख़त्म करने का लक्ष्य जो वो रखा है। तो आजकल चल रहा है 2022, तो देखेंगे कि two thousand fifteen sorry two thousand twenty five को जो वो टीबी जो वो ख़त्म होता है भारत की से कि नहीं होता है। ठीक है, वैसे तो हमारा भारत जो वो ऐसे जब भी लक्ष्य जो वो रखता है तो जो वो टाइम से पहले ही जो वो हम लोग उसको पूरा कर करते हैं। ठीक है, भारत उसको पूरा करता है। तो अगर हम बात करें आजकल जो वो कौन है स्वास्थ्य मंत्री, तो स्वास्थ्य मंत्री जो वो आपसे पूछा जाता है मनसुख मंडविया, मंडवी, मनसुख मांडव्य, ऐसा कुछ नाम है, मांडविया। ठीक है, तो इसको आप याद रखिए, मनसुख, मनसुख ही आप याद रखिए, मनसुख, मनसुख होगा तो तनसुख, मनसुख या ऐसे याद रख सकते हैं। मनसुख मतलब कि तभी स्वास्थ्य अच्छा होगा तभी मनसुख होगा। ठीक है, ऐसे याद रखने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। तो बाकी हम लोग जो वो अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे ये मैथ्स वाले। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे मैथ्स के जो वो क्वेश्चन और है नहीं। ठीक है, बाकी तो आ, हमारे जो भी रीजनिंग के क्वेश्चन है उनको तो हम लोग डिटेल में जो वो एक एक करके जो वो डिस्कस करेंगे काफ़ी अच्छे से। तो यहाँ पे मैथ्स वाला पार्ट जो वो हमारा कंप्लीट होता है। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग जो वो पहले जो वो रीजनिंग करेंगे, उसके बाद जो वो जीके करना स्टार्ट करेंगे। Okay, thank you, bye bye, good night.